Dear student, we have to discuss about the access to the early education in the USA. USA जो है वो हमारे पास एक डेवलप कंट्री है। हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट के पैराडाइम में या उसके अम्ब्रेला में जब बात करते हैं और उसमें जब अर्ली एजुकेशन की बात करते हैं तो वहाँ पर डेवलप कंट्री का रोल हमें थोड़ा मुख्तलिफ नज़र आता है बनिस्बत डेवलपिंग कंट्री के। डेवलप कंट्री का रोल इस अंदाज से मुख्तलिफ नज़र आता है कि उनके पास रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी है और उनके लिए इसको इम्प्लीमेंट करना जो है वो इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। यूके के अंदर जब early childhood Education की बात करते हैं या अर्ली एजुकेशन की बात करते हैं तो तीन से लेकर पाँच साल की उम्र के जो बच्चे हैं उनकी हम गुफ्तगू कर रहे हैं या उनके एजुकेशन के बारे में बात कर रहे हैं, उनके स्कूलिंग की बात कर रहे हैं और उन सेंटर्स के हवाले में बात कर रहे हैं जहां पर तीन से पाँच साल बच्चे को अर्ली एजुकेशन दी जानी है। वो चाहे आपका डे केयर सेंटर हो, डे केयर होम्स हो या कोई ऐसे सेंटर जो फंडेड बाय दी गवर्नमेंट हो और वो स्टेट भी फंड कर सकती है, फेडरल गवर्नमेंट भी फंड कर सकती है। तो उन तमाम से रिलेटेड मुख्तलिफ ऑप्शन में डे केयर सेंटर की सूरत में, डे केयर होम्स की सूरत में या स्टैब्लिश सेंटर्स की सूरत में जो फंडेड बाय द गवर्नमेंट हो और उसके ऊपर उसने बहुत बड़ी अमाउंट twenty three thousand fifty dollars जो है ना वो उन्होंने उसके ऊपर भी जो है ना मेंशन भी किया और उसके ऊपर स्टार्ट भी किया हो। तो तमाम वो बच्चे जो state funded pre kindergarten programs जो था उसके ऊपर जो चल रहे थे या उसके ऊपर प्री किंडरगार्टन का जो प्रोग्राम जो है वहाँ पर जो बच्चे पढ़ रहे थे उनको इंक्लूड किया गया। किसके अंदर, इन लेवल में, किस लेवल को सामने रखते हुए, उनके इनकम लेवल को सामने रखते हुए, उनकी डेवलपमेंटल डिसेबिलिटीज़ को सामने रखते हुए, उनके होम लाइफ को सामने रखते हुए, उनकी मदर्स को, टीन मदर्स को जो है ना सामने रखते हुए उन्होंने यहाँ पर early childhood Education का इंतज़ाम किया। देखें, बहुत से मुल्कों ने मुख्तलिफ अंदाज किए।
कुछ मुल्कों ने ईसी इस्टेब्लिश की है, हमने उसके ऊपर भी बहुत सी बातें की। कुछ जगहों पे जो एग्जिस्टिंग फनामिना थे उनको रिसोर्सेज को यूटिलाइज़ किया गया, कुछ जगहों पे रीयूज़ किया गया। तो अमेरिका के अंदर जो ऑलरेडी डे केयर सेंटर थे या डे केयर होम थे, वहाँ पे उन जगहों पे वहीं पे उनको स्टैब्लिश किया गया और वहाँ पे early childhood education लाई गई। क्वालिटी जो है, जब हम क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की बात करते हैं तो ये थोड़ी सी अनइवन नज़र आएगी आपको। क्यों अनइवन नंबर नज़र आएगी? क्योंकि ये प्राइवेट सेंटर्स हैं। ये लाजिम बात है कि जो प्राइवेट सेंटर है उसकी कास्ट जो है वो फैमिलीज़ को अफोर्ड करनी पड़ेगी। अब जब फैमिलीज़ को अफोर्ड करनी पड़ेगी तो उसके लिए जो उनके नेशनल स्टैंडर्ड्स हैं, जो एग्रीडेशन है, जो एसोसिएशन है और जो नेशनल एग्रीडेशन सेंटर है, उनसे उसको अलाइन होना पड़ेगा। उसके थोड़ा सा आपको आइडिया दे दें उसके लिए, ताकि आपको क्लैरिटी हो जाए कि जहाँ कहीं एजुकेशन की बातें होगी, जहाँ एजुकेशन इन्वॉल्व हो जाएगी। देखें, डे केयर सेंटर दो अलग चीज़ें हैं। एक डे केयर सेंटर ये है कि बच्चे को आपने सिर्फ उसकी बेसिक नीड्स यानी कि उसका फूड वगैरह का ख्याल रखना है। दूसरी तरफ ये है कि डे केयर सेंटर के अंदर आपने उसकी एजुकेशन का भी ख्याल रखना है। और जब आप एजुकेशन की बात करेंगे तो क्वालिटी एजुकेशन की बात होगी, और जब आप क्वालिटी एजुकेशन की बात करोगी तो क्वालिटी एजुकेशन जो है वो एग्रीडेटेड एजुकेशन होगी, तो उसको क्वालिटी के स्टैंडर्ड जो बनाए गए हैं उसके मुताबिक मेयार पे पूरा उतरेगा तो वो एग्रीडेटेड होगा, तो उसको माना जाएगा। अगर वो एग्रीडेटेड नहीं होगा तो उसको नहीं माना जाएगा।